दोस्तों अगर बात करें सत्तर के दौर की मशूर अभिनेत्री की तो उसमें जेबा अक्तियार का नाम सभी के सुपा पराता है जिन्होंने एक पाकिस्तानी अभिनेत्री होने के पावसूत बॉलिवुड में अपना नाम बनाया पर दोस्तों आपके जौनकारी के लिए बता होना जाता है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि जेबा वक्तियार के तीसरे पती इनके पहले दो पतियों अद्नान सामी और जावेज जाफरी को हांट सब लोक और अमीनी के मामरे में मात देते हैं या नहीं केवल बराबर की मात नहीं देते बलकि वो पहले दो पतियों से वाकई में जादा हंसम और काफी जादा अमीर है ये बात जानकर आप ही सोच रहे होंगे कि आखे कौन है जेबा बक्तियार के तीसरे पती तो चलिए देड़ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इनके रियल लाइफ पार्टनर के बारे में बॉलिवड क कि दुनिया में कदम रखा था जहां इनके इस करदार को दर्शिकों ने इतना जादा पसंद किया कि इन्हें आगे चलकर महबद, स्टेट्समैन, जयव एकरांत और यलगार जैसे फिल्मों में काम करने का सुनहरा मौका मिला जिसमें काम करने के लिए बॉलिवड की मशूर आगे हैं तो आपको बता दे वो कोई और नहीं बलकि सलमा अन्वैलियानी है जो एक बिस्निस टाइकॉन है जिनसे इन्होंने साल 1903 में श्वादी की थी जिन्होंने अपने हार्ड वरकिंग और काम से लोगों का खूप दिल जीता था और कुछ लोग तो इनकी तारीफे कर उपर से इनकी फॉर्मल जेटलमेन वाली परसनेलिटी जो उनके हांसम लोग में चार चांड लगा दिती है जिसके साथ वो जेबा के साथ उन दोनों हस्बेंट से जादा हांसम दिखाई दिती हैं वहीं आपको बता दें कि इनके गुड लुक्स के साथ साथ सलमान इनके द पांसो करोड रुपे की प्रॉपटी है साथ इसाथ इनके कई मॉल और कंस्रेक्शन कंपनियां भी है जिन से ये काफी जादा पैसा कमा कर लक्शिरिस लाइफस्टाइल जीते हैं वहीं अधनाम सामी और जावे जाफरिस सिर्फ नब्बे के तश्यक में अपना जादू दि बात देते हैं तो दोस्तों आपको इन तीनों में से सबसे जादा कौन पसंद है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताएं और साथ ही बॉलिवर्ट से जुड़ी हुई ऐसी ही मज़दार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पूले